Hello friends, welcome back to my channel education MCQ booster. और आज की ये वीडियो कंप्यूटर इंपॉर्टेंट जीके के ऊपर है, बिकॉज काफ़ी कैंडिडेट्स की डिमांड थी कि मैं कंप्यूटर के ऊपर जीके के क्वेश्चंस के ऊपर एक वीडियो बनाऊं। सो इस वीडियो के अंदर मैंने multiple choice questions plus one liner important questions आपके साथ शेयर करूंगा। ये एसएससी के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड ख़ास तौर ये एसीसी कैंडिडेट्स जो हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज उनका एग्ज़ाम आने वाला है अभी। सो वीडियो को पूरा देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। First question is, in which year was Google incorporated as a private company? So here is the four options and the right answer is option D, 1998। ठीक है, Google 1998 was Google incorporated as a private company. So some key points, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्पज़ के लिए। सो, जो गूगल के फाउंडर्स थे वो थे Larry Page and Sergey Brin. ठीक है, गूगल का हेडक्वार्टर पूछा जाता है एग्जाम में। So Mountain View city in California, United State में इसका हेडक्वार्टर है गूगल का। एंड करंट में अगर सीईओ पूछा जाए सो सुंदर पिचाई है। एंड uh, इनको अभी पद्मा भूषण अवार्ड से uh, सम्मानित किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको स्टार मार्क कर लीजिए बिकॉज इसके ऊपर एक क्वेश्चन मतलब एग्जाम में पूछा ही जाता है। ठीक है, so second generation computers can be characterized largely by their use of. So is the right answer is option D, transistor. ठीक है, ट्रांजिस्टर्स का यूज़ किया था सेकेंड जनरेशन कंप्यूटर्स में। ठीक है, और जो ये जनरेशन्स है कंप्यूटर की, इसको कैरेक्टराइज किया गया है टेक्नोलॉजी के ऊपर। ठीक है, टेक्नोलॉजी बेस के ऊपर इसको कैरेक्टराइज किया गया है। सो ये जो पिक्चर यहाँ पे मैंने लगाई है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, या तो फिर पीरियड पूछा जाता है या फिर ये पूछा जाता है कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ करी गई थी सेकेंड जनरेशन थर्ड जनरेशन में। तो इसको देखते हैं one by one. First generation जो थी वो 1946 से लेकर 1959 तक थी एंड उसमें वैक्यूम ट्यूब टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया था। सेकेंड जनरेशन जो है वो 1959 से लेकर 1965 तक थी उसका पीरियड एंड उसमें ट्रांजिस्टर का यूज़ किया था, जैसे कि ये हमारा क्वेश्चन ही है इसी के ऊपर। थर्ड जनरेशन जो है वो 1965 से लेकर 1971 तक इसका पीरियड था एंड उसमें इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज़ किया गया था। फोर्थ जनरेशन जो कंप्यूटर का था वो 1971 से लेकर 1980 तक उसका पीरियड रहा और उसमें माइक्रो प्रोसेसर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया। एंड फिफ्थ जनरेशन जो हम आज तक यूज़ कर रहे हैं वो 1980 से लेके अभी तक इसका पीरियड है एंड इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज़ करी गई है वो है artificial technology. Alright, next question देखते हैं।
Uh, which is the uh, smallest unit of data in a computer? Here is four options and the right answer is option B, bit. ठीक है, bit is the smallest unit of data in computer. So कुछ की पॉइंट्स देख लेते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं काफ़ी बार। So bit is the smallest unit of a data in a computer. Eight bit equals to कितना होता है ये पूछा जाता है। सो वन बाइट होता है and one zero two four byte equals to one kilo byte होता है। One zero two four kilo byte equals to one megabyte and one zero two four megabyte equals to gigabyte. ठीक है, and one zero two four gigabyte equals to one terabyte. So ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। इससे ज़्यादा जो है यूनिट्स वो बहुत ही कम पूछे जाता है एग्जाम में, तो इतनी तो आप अच्छे से करके जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following invented the world wide world wide web, जिसको हम डब्ल्यू डब्ल्यू बोलते हैं, जो हम टाइप करते हैं ना गूगल सर्च इंजन में, इन 1989। सो इसको इन्वेंट किसने किया था वर्ल्ड वाइड वेब को? So is the right answer is option C, Tim Berners Lee ने इसको इन्वेंट किया था वर्ल्ड वाइड वेब को, डब्ल्यू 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 को, इन 1989 में। ठीक है, कुछ और की पॉइंट्स देख लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट आपने सुना होगा और यूज़ भी करते होंगे। सो माइक्रोसॉफ्ट के जो संस्थापक हैं वो हैं Bill Gates and Paul Allen, और उन्होंने इसको स्थापित किया था फोर्थ अप्रैल 1975 में माइक्रोसॉफ्ट को। ठीक है, चार्ल्स बेबेज को हम क्या बोलते हैं? Father of computers. Alright, next question देखते हैं। Which of the following is a super computer developed by India? So इनमें से कौन सी कंप्यूटर है, सुपर कंप्यूटर है जो कि इंडिया ने डेवलप किया है? सो, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, परम युवा टू। ठीक है, कुछ की पॉइंट्स देख लेते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्पज़ के लिए। सो इट जो ये हमारा परम युवा टू है, इट हैज़ इसकी मेमोरी जो थी वो है 14,144 जी बी एंड ये ओल्डेस्ट सुपर कंप्यूटर्स है इंडिया का। India has a fifteen super computers right now, मतलब अभी, अभी इंडिया के पास पंद्रह सुपर कंप्यूटर्स है, जिसमें से परम सिद्धि और uh, प्रत्यूष जो है वो टॉप हंड्रेड फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर्स में इनकी गिनती होती है वर्ल्ड में। ठीक है, और इंडिया फर्स्ट सुपर कंप्यूटर कौन सा था ये एग्जाम में पूछा जाता है। सो परम एट थाउजेंड था और वो डेवलप किया गया था नाइनटीन नाइन्टी वन में। ये जो uh, परम एट थाउजेंड है ये क्या है? It is a series of a giga flop super computers. ठीक है, और इसको डेवलप किया गया था, डेवलप किया था विजय पी भागतर ने, ठीक है। और इनको हम और भी नाम से जानते हैं, जैसे कि architect of India initiative in super computing, ठीक है, इनको ये भी बोला जाता है। एंड परम मीन्स, जो परम की फुल फॉर्म पूछी ली जाती है, सो इसकी फुल फॉर्म है पैरेलल मशीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब वन लाइनर कुछ इंपॉर्टेंट है जो कि एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, तो उनको भी देख लेते हैं साथ ही साथ। बीच बीच में मैंने इनको इंक्लूड किया है, one liner plus MCQ. So first computer was where program using, जो फर्स्ट कंप्यूटर प्रोग्राम किया गया था वो कौन सा था जो यूज़ की गई थी, उसमें मशीन लैंग्वेज यूज़ की गई थी, ये याद रखना। एम आई सी आर ये एग्जाम में पूछा जाता है, इसकी full form. So magnetic ink character reader है इसकी full form. First electric electronic computer का नाम पूछा जाए तो इनैक है, ENIAC. And where are the C P U and memory located, जो सी पी यू है एंड उसकी जो मेमोरी है वो कहाँ लोकेटेड रहती है, सो मदरबोर्ड में। ये पिक्चर देख रहे हैं आप। Name the father of a computer mouse, so father of computer mouse किसको बोला जा बोला जाता है, सो डॉगलस एंगलबर्ट को बोला जाता है, ठीक है। Who is the founder of I B M company, I B M company के संस्थापक कौन थे, सो थॉमस जे वॉटसन थे, ठीक है। Next question is who design the first analog computer in India. So here is the four options and the right answer is option A, Samarendra Kumar Mitra, ठीक है। इन्होंने डिज़ाइन किया था फर्स्ट एनालॉग कंप्यूटर भारत के लिए। सो की पॉइंट्स देख लेते हैं कुछ। समरेंद्र कुमार मित्रा जो है वो इंडियन साइंटिस्ट है एंड प्लस मैथमेटिशियन भी है। इन्होंने डिज़ाइन किया था इंडिया के लिए first first computer analogue computer, वो भी कब, 1954 में, और कहाँ पे, इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट जो कि कोलकाता में है, ठीक है। First analogue computer invented world की अगर बात करी जाए कि फर्स्ट एनालॉग कंप्यूटर इन्वेंट किया था वर्ल्ड में किसने, सो मिहालियो पेट्रोविक एलास ने किया था, ये याद रखना आप। और जो फर्स्ट एनालॉग कंप्यूटर था वो था अंती कैथरा मैकेनिज्म के ऊपर था, वो describe as the world first analogue computer. Alright, next question देखते हैं, फिर वन लाइनर डिस्कस करते हैं। Who is the father of a computer science, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि फादर ऑफ कंप्यूटर साइंस किसको बोलते हैं, सो चार्ल्स बैबेज को बोलते हैं। साइंटिफिक नेम क्या है कंप्यूटर का, सो सिलिको सेपियंस है साइंटिफिक नेम कंप्यूटर का। फोर्टन काफ़ी बार सुना होगा, इसकी फुल फॉर्म पूछते हैं, सो फार्मूला ट्रांसलेशन इसकी फुल फॉर्म है। Who is the father of personal computer, personal computer के फादर कौन है, सो एडवर्ड रॉबर्ट है।
Who develop the first electronic computer? So J V Atanasoff, ठीक है, उन्होंने डेवलप किया था first electronic computer. First web browser कौन सा था एग्जाम में पूछते हैं, तो मोज़ेक पेज था first web browser. First page of website is termed as a, जो पहला पेज आता है वेबसाइट में उसको हम क्या बोलते हैं? होम पेज बोलते हैं, ठीक है। आईबीएम, जैसे कि अभी हमने पीछे वन लाइनर में डिस्कस किया था आईबीएम के ऊपर, सो आईबीएम की फुल फॉर्म पूछते हैं तो इसकी फुल फॉर्म है international business machines. Alright, next question देखते हैं। ये the first barcode system was developed by, जो बारकोड सिस्टम था पहली बार किसने डेवलप किया था इसको? सो, इसका जो राइट आंसर है वो है option A, Norman Joseph Woodland ने इसको डेवलप किया था बारकोड सिस्टम को, ठीक है। Option A is the right answer. And कुछ की पॉइंट्स देखते हैं। और ये जो बारकोड सिस्टम है इसको इन्वेंट किया गया था नॉर्मन जोसेफ वुडलैंड के द्वारा, और कब किया गया था? 1952 में। सो ये ईयर एंड ये जो नेम है ये इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अब क्यू आर कोड जो है, बारकोड और क्यू आर कोड दोनों में डिफरेंस है थोड़ा। सो क्यू आर कोड को डेवलप किया गया था 1994 में, और ये किसके द्वारा किया गया था? एक जापानीज़ कॉरपोरेशन डेंसो वेव थी उसके द्वारा। और क्यू आर कोड की फुल फॉर्म पूछी जाए सो क्विक रिस्पॉन्स कोड, ठीक है। ये हमारा हो गया बार कोड एंड ये हो गया हमारा Q R code. Alright, next question देखते हैं। One liner, full form of MAN पूछा जाता है, मैन वैन लैन होते हैं ना नेटवर्क्स, उसके बारे में। सो मैन की फुल फॉर्म है metropolitan area network. What is the half bit also called as a half bit? Half bit को हम और भी क्या बोलते हैं? सो, उसको बोलते हैं हम निबल, ठीक है। सैम्प स्टैंड्स फॉर, सैम्प्स की फुल फॉर्म पूछी जाएगी, so switch mode power supply है। Full form of LAN, LAN की फुल फॉर्म पूछी जाए सो लोकल एरिया नेटवर्क है। A S C double I, इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है एग्जाम में। So American standard code of information interchange इसकी फुल फॉर्म है। Who is the father of C programming language? जो सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसके फादर किसको कहा जाता है? सो डेनिस रिचे को बोला जाता है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आई बटन पे ना मैं एक और कंप्यूटर की इंपॉर्टेंट वीडियो बना चुका हूँ ऑलरेडी, तो उसको भी आप जाके देख लेना, ठीक है। Next question is the speed of the central processing unit is measured in which of the following which represent a CPU cycle, जो कि रिप्रेजेंट करता है सीपीयू साइकिल को। सो, कौन सी सीपीयू की कौन सी यूनिट है जो uh, की मेज़र करती है, ठीक है ये चीज़। So option B is the right answer, hertz, ठीक है। हर्ट्स जो है वो रिप्रेजेंट करती है CPU cycle. Alright, next question is in the field of computing what does ENIAC stand for? ENIAC हमने वन लाइनर में देखा था, ठीक है। सो इनाइक की फुल फॉर्म पूछी जाती है एग्जाम में। सो, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका option A, electronic numerical integrator and computer, ठीक है।
तो फ्रेंड्स ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इनको स्किप मत करना, इतने तो पढ़ के ही जाओ। और एक दो क्वेश्चन आते हैं बाइनरी के ऊपर। मैंने लास्ट टाइम देखा था क्वेश्चन पेपर एसीसी का, तो उसमें क्या था, बाइनरी के ऊपर क्वेश्चन आ रखा था। बाइनरी जो हमारी बाइनरी होती है, ठीक है, उसमें डेसिमल में चेंज करते हैं हम, हेक्सागोनल में चेंज करते हैं, ठीक है। तो वो तो आपको यूट्यूब पे दूसरी वीडियो होगी, उस वहाँ से आप देख लेना, बहुत सिंपल है। और एक क्वेश्चन उसमें से आता है तो उसको तो अच्छे से करके जाइए, बहुत इजी है, अच्छे से सीख लेना उसको। इनायक जैसे कि मैंने आपको बताया, electronic numerical integrator and computer इसका फुल फॉर्म है। और ये first programmable electronic general purpose था ये डिजिटल कंप्यूटर के लिए, ठीक है। Next question is what is the full form of PROM. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोम के ऊपर भी फुल फॉर्म पूछी जाती है। प्रोम हो गया, ई प्रोम हो गया, ठीक है। सो प्रोम की फुल फॉर्म है option C is the right answer, programmable read only memory. Alright, programmable read only memory जो है वो कंप्यूटर मेमोरी चिप है, ठीक है। उसको that can be program once after it is created. अगर वंस द प्रोग्राम प्रोम जो है उसको अगर प्रोग्राम कर दिया गया, सो जो इन्फॉर्मेशन uh, लिखी गई है वो परमानेंट हो, हो जाती है, ठीक है। उसको हम क्या करते हैं, इरेज नहीं कर पाते हैं, ऑलराइट, और ना ही डिलीट कर पाते हैं। Next question is in which year did the JavaScript programming language come into existence. तो कब नज़र आई है, कौन से ईयर में? सो, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option C, 1995 is the right answer, ठीक है। 1995 the JavaScript programming language come into existence. Next question is which of the following converts analog information into digital form. So इनमें से कौन सी चीज़ है जो कन्वर्ट करती है एनालॉग इंफॉर्मेशन को डिजिटल फॉर्म में, ठीक है। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, डिजिटाइजर। डिजिटाइजर जो है डिवाइस वो कन्वर्ट करती है एनालॉग इंफॉर्मेशन को डिजिटल फॉर्म में, ठीक है। Option C is the right answer. और जैसे कि मैंने आपको बताया वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, a digitizer is a machine that converts converts an analog object, image और signal into digital format. Alright, next question is, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम लोग देखते हैं टीवी में भी देखते हैं, बट हमने कभी इसके बारे में मतलब सर्च करने की कोशिश नहीं की। So which type of a computer is use to control air traffic and radar of a national defence. So कौन से टाइप के कंप्यूटर्स हम यूज़ करते हैं कंट्रोल करने के लिए, जो एयर ट्रैफिक है, जो हमारे एयरप्लेन्स चलते हैं उसको, और जो रडार है नेशनल डिफेंस में, कौन से टाइप के कंप्यूटर होते हैं? So option C is the right answer, hybrid computer होते हैं वो वो analogue plus analogue plus digital computer दोनों का बोथ होता है, वो कॉम्बिनेशन होता है, उसको बोलते हैं हम हाइब्रिड कंप्यूटर्स, ठीक है।
Next question is how many function keys are present in on a standard PC को कीबोर्ड। ये भी स्टार मार्क कर लीजिए, ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि कितनी फंक्शन कीज़ होती हैं एक स्टैंडर्ड पीसी कीबोर्ड में। So option C is the right answer, 12 function keys होती हैं एक स्टैंडर्ड पीसी कीबोर्ड में, ठीक है। So friends, I hope you like this video. And दूसरा कुछ और भी क्वेश्चंस थे जो कि मैंने पिछली वीडियो में इंक्लूड कर चुका हूँ, तो उस वीडियो को भी आप जाके देखिए, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन हो जाएगी आपको ये जो कंप्यूटर का जीके का पोर्शन है इसके रिगार्डिंग, ठीक है। So thank you so much for watching this video and do subscribe and share my channel with your friends and family. And इसकी PDF मैं आपको सेंड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। और टेलीग्राम की जो लिंक है वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं शेयर कर दूंगा। बाकी जय Shri Ram and thank you so much for watching this video.